हेलो फ्रेंड्स, मैं lokesh Dhaka आपका learning Mantra पर स्वागत करता हूं। और आज हम जिस topic पे बात करने वाले हैं वो एक सब्जेक्ट शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है geography. और geography की शुरुआत हम ब्रह्मांड विज्ञान cosmology से करेंगे। तो आइए देखते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहली जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए वो है geography शब्द। geography शब्द को जिन्होंने रचा था वो थे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही महान ज्योग्राफिस्ट थे जिनका नाम था इरेटोस्थनीज। इरेटोस्थनीज को geography के पिता भी कहा जाता है। उन्होंने एक geography का नाम की बुक लिखी थी और उसी बुक के नाम से बाद में ये नाम सब्जेक्ट के रूप में पॉपुलर हो गया। इनका जो जन्म था वो साइरीन नाम की जगह थी। दो सौ छिहत्तर बीसी में इनका जन्म हुआ था। उस टाइम पे ये ग्रीक, जो ग्रीस है, यूनान है, उसके अंडर होती थी, एक कॉलोनी होती थी। फिलहाल ये लीबिया नाम के देश में, अफ्रीका नाम के महाद्वीप में पड़ता है। तो इन्होंने कुछ ज़िंदगी में दुनिया को बहुत कुछ बताया था, तो उसमें से कुछ उपलब्धियाँ देख लेते हैं भाई इन्होंने क्या उपलब्धि हासिल की और दुनिया इनकी वजह से दुनिया को आज क्या पता चला geography के बारे में, या दुनिया को बहुत सारी चीज़ें पता चली वो क्या थी। तो geography नाम का शब्द इन्होंने दुनिया को दिया था। इन्होंने पृथ्वी की परिधि को मापा था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा के समझ लेते हैं कि जो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा उसको समझेंगे कि ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की परिधि को किसने मापा सबसे पहले, तो इरेटोस्थनीज ने मापा था। इन्होंने बताया था, वैसे उस टाइम पे पच्चीस हज़ार माइल बताया था, लेकिन अभी फ़िलहाल ये चौबीस हज़ार नौ सौ एक माइल है, तो थोड़ा सा एरर था, लेकिन फिर भी उस टाइम पे इस चीज़ का अंदाज़ा लगा पाना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। इन्होंने ये बताया था कि दुनिया को पृथ्वी जो है वो अपने अक्ष पर झुकी हुई है, सीधी नहीं है, टेढ़ी। इन्होंने लीप वर्ष की गणना करने के बारे में बताया कि भाई लीप वर्ष कैसे होता है, तीन साल के बाद थोड़ा सा टाइम ऐड करके एक दिन अगले चौथे साल में ऐड करने चाहिए, तो लीप ईयर के बारे में बताया इन्होंने। इन्होंने देखो क्या है, दुनिया का सबसे पहला मैप बनाया था एनेक्सीमिंडर नाम के एक बहुत इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिस्ट है, नाम आता है बहुत बार पूछा जाता है किसने दुनिया का पहला मैप बनाया था, तो उनका नाम था एनेक्सीमिंडर। लेकिन इन्होंने जो वर्ल्ड मैप बनाया था वो ग्रिड्स लाइन के साथ बनाया था, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के साथ इन्होंने मैप बनाया था, तो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट है। अलेक्जेंड्रिया नाम का एक शहर है, आज के दिन भी है, इजिप्ट नाम के देश में। अलेक्जेंडर सिकंदर नाम का राजा यूनान नाम के देश से, फिलहाल जिस स्टेट से वो बिलोंग करता था वो था मकदूनिया, मैसिडोनिया, और वो करंटली एक अलग से देश है, वहाँ से वो दुनिया जीतने निकला था। तो उसने दुनिया में बहुत सारे अलेक्जेंड्रिया नाम से शहर बसाए थे। तो अलेक्जेंड्रिया नाम का शहर उसने बना बसाया था तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व के आसपास, मतलब जैसे उसने भारत पर अटैक किया था ये सब आपको पता है, लेकिन उसे थोड़ा सा पहले मतलब एरिया को जीतते हुए वो आया था। और बाद में इसी शहर में इन्होंने टोलमी थ्री नाम के राजा ने उनको अपॉइंट किया था लाइब्रेरियन के तौर पे। तो अलेक्जेंड्रिया के लाइब्रेरियन के तौर पे काम करते थे इलेक्ट्रो ये इरेटोस्थनीज।
अब बात करते हैं थोड़ा सा अपनी दुनिया के बारे में, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि लीबिया कहाँ है, यूनान कहाँ है, क्योंकि अगर हमें यही नहीं पता चलेगा कि वो है कहाँ तो उस चीज़ों को थोड़ा सा अच्छे से अडोप्ट नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो है दुनिया में सात महाद्वीप होते थे, अब इनकी संख्या आठ हो गई है। तो सबसे पहला महाद्वीप है दुनिया में वो है नॉर्थ अमेरिका, उत्तरी अमेरिका। दूसरा महाद्वीप है उसको कहते हैं साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। पक्षियों का महाद्वीप भी कहा जाता है, सांपों का महाद्वीप भी कहा जाता है। ऐसे ही तीसरा महाद्वीप है उसका नाम है अफ्रीका। अफ्रीका नाम का महाद्वीप को पठारों का महाद्वीप भी कहा जाता है। और यूरोप नाम का महाद्वीप है, इसे प्रायद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है, कॉन्टिनेंट ऑफ पेनिनसुला। तो यूरोप एक बहुत इंपॉर्टेंट महाद्वीप है। ऐसे ही दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप है उसका नाम है एशिया, जिसमें हम रहते हैं, ये अपना प्यारा भारत। अब एक महाद्वीप है जिसका नाम है ओशेनिया। ओशेनिया नाम का जो महाद्वीप है बेसिकली ऑस्ट्रेलिया और पोलिनेशिया, माइक्रोनेशिया ऐसे टाइप के कुछ आइलैंड्स हैं, उनको मिला के बनता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट महाद्वीप है। एक महाद्वीप है जिसका नाम है अंटार्कटिका। तो दुनिया में ये सात महाद्वीप होते थे। बाद में कुछ रिसर्च की गई तो न्यूजीलैंड नाम का एक देश है, ऑस्ट्रेलिया के पास पड़ता है। इस न्यूजीलैंड नाम के देश के पास एक और महाद्वीप निकला जिसको जीलैंडिया के नाम से जाना जाता है। ये आप देख पा रहे होगे। हालांकि ये जो महाद्वीप है बहुत बड़ा हिस्सा इसका पानी के अंदर है, लेकिन इसको एक महाद्वीप का दर्जा दे दिया गया है। तो जीलैंडिया दुनिया का आठवां महाद्वीप बन गया है। अब इनमें से अगर बात करें लीबिया का है तो ये एक मिडल ईस्ट का एक मैप है। इसमें अगर आप देखेंगे तो ये है अफ्रीका महाद्वीप। इस अफ्रीका में ये जो देश है ये देश है लीबिया। ये साथ वाला जो देश है इसका नाम है इजिप्ट। ऐसे ही अगर आप यूरोप को देखेंगे तो ये देश है जैसे इटली, इसके पास यहाँ पे देश पड़ता है, ये देश है, इसका नाम है यूनान, ग्रीक, ग्रीस, ग्रीक भाषा थी, ग्रीस नाम का देश है यूनान। तो ये थोड़ा सा आपको आइडिया आ जाए कि भाई हमारे किस तरफ पड़ता है, ऐसे टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार, तो थोड़ा सा आपको आइडिया हो। कई बार जैसे ये मेडिटेरेनियन सी है, भूमध्य सागर, एग्जाम में क्वेश्चन आ गया था निम्नलिखित में से कौन सा देश भूमध्य सागर को टच नहीं करता। अगर आपको दुनिया के सभी देशों का पता है कि कौन सा देश कहाँ है तो आप उन चीज़ों से थोड़ा सा अंदाज़ा लगा पाएंगे कि कौन सा देश टच कर रहा है और कौन सा नहीं कर रहा। अब हम शुरू करते हैं अपनी geography को। तो geography के हम मेन पांच सेक्शन पढ़ेंगे। सबसे पहला सेक्शन जो हम पढ़ेंगे उसका नाम है cosmology, ब्रह्मांड विज्ञान। उसके बाद हम जिस सेक्शन को शुरू करेंगे वो है भू आकृति विज्ञान, जियोमॉर्फोलॉजी। ब्रह्मांड विज्ञान, जियोमॉर्फोलॉजी, भू आकृति विज्ञान। इसके बाद हम जो सेक्शन शुरू करेंगे वो है क्लाइमेटोलॉजी, जलवायु विज्ञान, या मेटेओरोलॉजी, मौसम विज्ञान। ये सब वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है, जैसे study of universe is called तो cosmology, ऐसे टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन इंग्लिश में भी आता है, कई बार रीजनिंग के एग्जाम में भी क्वेश्चन आ जाता है, ऐसे ही जीके को रीजनिंग बना के डाल देते हैं, इनमें से अलग छाटी टाइप का। ऐसे ही समुद्र विज्ञान, समुद्र के अध्ययन को करने वाली जगह को समुद्र विज्ञान।
ओशियनोग्राफी कहते हैं, जिस सेक्शन में किया जाता है। ऐसे ही कार्टोग्राफी, मानचित्र विज्ञान, इसको हम पढ़ेंगे, इसको पहले ही शुरू कर लेंगे ताकि धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा साथ में पढ़ते रहें, ये भी कवर हो जाए, बाकी चार सेक्शन एक साथ कवर करेंगे एक एक करके, ठीक है। तो अब पहला, सबसे पहला जो सेक्शन है वो है cosmology, ब्रह्मांड विज्ञान। इसमें हमें क्या पता चलने वाला है, तो cosmology स्टडी ऑफ Universe, मतलब ब्रह्मांड का अगर हम अध्ययन करें तो उसे ब्रह्मांड विज्ञान कहते हैं। अब इसको ब्रह्मांड ही क्यों कहते हैं, क्योंकि क्या है, बेसिकली हमारे देश भारत में मान्यता है, माना जाता है कि हमारे तीन बड़े देवता हैं, जैसे ब्रह्मा विष्णु महेश कहते हैं। तो ब्रह्मा ने सृष्टि की रचना की थी, इसीलिए शब्द ब्रह्मा के नाम से आया हुआ है, ठीक है। तो ब्रह्मांड विज्ञान के अंदर बेसिकली ब्रह्मा देवता को डिनोट किया गया है। अब इसमें हम समझेंगे ब्रह्मांड क्या है, पहला हमारा क्वेश्चन होगा। फिर समझेंगे Galaxies क्या होती हैं, फिर समझेंगे तारे क्या होते हैं, जैसे तारों के समूह हैं, कॉन्स्टिलेशन, ठीक है, तारामंडल क्या देते हैं। ऐसे ही तारे का जीवन क्या होता है, तारा कैसे पैदा होता है, कैसे उसकी मृत्यु होती है, कैसे वो चलता है, कैसे नहीं चलता। इसके साथ हम समझेंगे सोलर सिस्टम। इन सब चीज़ों को समझने से पहले हम एक वीडियो देखेंगे, पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद समझते हैं कि आगे क्या हमें पता होना चाहिए और कैसे इस चीज़ों को आगे कैरी ऑन करेंगे। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे अगर हम पृथ्वी से जूम आउट करते हुए Universe के लेवल तक जाएं तो कैसा दिखाई देगा। अब देखो आसमान से पृथ्वी कैसी दिखाई देती है। ये हमारा प्यारा सूर्य है और ये धीरे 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 हम दूर जा रहे हैं। आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे ग्रह आपको पास करेंगे, अब बहुत सारे एस्ट्रॉइड्स आपको पास करेंगे, जैसे आपको दिख रहे हैं बहुत सारे पत्थर, इसको एस्ट्रॉइड कहते हैं। ऐसे ही बहुत सारे तारे हमें पास करेंगे, तो धीरे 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 आप देखते जाएंगे कि कैसे हम गैलेक्सी के लेवल तक पहुँचेंगे और किस तरीके से चीज़ों को समझेंगे। ये शनि नाम का ग्रह है, छल्लों वाला ग्रह कहते हैं। ऐसे ही अब हम धीरे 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 आसमान की तरफ जा रहे हैं। जो स्पेस है उसका कलर है ब्लैक। अब आपको स्पेस ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का। अब जैसे चल रहे हैं धीरे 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 हम तारों को क्रॉस कर रहे हैं। तारे वैसे तो सूर्य से 400-400 गुना बड़े तारे होते हैं, लेकिन वे बहुत दूर होते हैं, इसीलिए हमें आकार में छोटे दिखाई देते हैं। अब हम देखेंगे गैलेक्सी के लेवल पे आ गए हैं। ये हमारी milky way गैलेक्सी, और ये जो चमक रहा है बीच में इसको कहते हैं बल्ज। सभी तारे जो हैं लास्ट से पैदा होते हैं और बीच में आके उनकी मृत्यु होती है। तो उस जगह पे जहाँ पे मृत्यु होती है उसको बल्ज कहते हैं। वहाँ पे बहुत सारे ब्लैक होल्स भी होते हैं। और धीरे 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 अब हम Galaxies के लेवल को देख रहे हैं और अब हम Universe के लेवल तक पहुँच जाएंगे। जैसे ये एक बॉल के आकार का हो जाएगा, ये है Universe.
आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि कैसे पृथ्वी से लेकर और ब्रह्मांड तक का सफ़र आपने तय किया, कैसे ब्रह्मांड मतलब आपने देखा कि कितने बड़े आकार की चीज़ें हैं और हम कहाँ मतलब माइक्रोस्कोप भी लगा के देखें तो भी हम नहीं दिखने वाले, इतना बड़ा ब्रह्मांड है, उसकी भी हमने पूरी अब तक पूरी अच्छे से उसको भी नहीं जान पाए हैं। तो हमें कुछ बातें समझनी है। अब शुरू करते हैं अपने topic को। सबसे पहला जो शब्द है वो है कि ब्रह्मांड पैदा कैसे हुआ, ओरिजिन ऑफ Universe, ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई। इसके ऊपर बहुत सारे मतभेद रहे, बहुत सारे इंसानों ने, बहुत सारे साइंटिस्ट ने, रिसर्चर ने बताया कि भाई अलग-अलग तरीके से बताया कि ऐसे पैदा हुआ होगा, ऐसे पैदा हुआ होगा। लेकिन आखिरकार एक जॉर्ज लेमेंत्रे नाम के एक बेल्जियम के एक बहुत बड़े, जैसे ये लगा सकते हैं कि भाई थे तो प्रीस्ट, लेकिन उन्होंने बहुत सारी उपलब्धि हासिल कर रखी थी। उन्होंने बताया कि बेसिकली ब्रह्मांड की जो उत्पत्ति है वो लगभग 13.8 बिलियन साल पहले, लगभग 13.8 अरब साल पहले एक धमाका हुआ था जिसको बिग बैंग कहते हैं। उस धमाके से इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई। अब इतना बड़ा ब्रह्मांड धमाके से बना, जो भी चीज़ें, जो भी मैटर था वो बिखर गया और धीरे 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 करके ग्रह में, उपग्रह में, तारों में, नेबुलाज में कन्वर्ट हो गया, Galaxies में इकट्ठा हो गया और वो ऐसे चल रहा है। अब ये पता है सबको कि अब ये ब्रह्मांड धीरे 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 एक्सपेंड हो रहा है, बहुत बड़ा होता जा रहा है, दिन प्रतिदिन इसका आकार बढ़ रहा है। ये बात भी कई सारे साइंटिस्ट ने, जैसे एक हब्बल नाम के एक साइंटिस्ट थे, गैलीलियो थे, उन्होंने ये बात प्रूफ कर दी कि ब्रह्मांड जो है वो एक्सपेंड हो रहा है, बढ़ रहा है। तो ये मानते हैं बहुत सारे रिसर्चर कि आगे आने वाले समय में ऐसा हो सकता है कि बिग बैंग आया है, ऐसे ही बिग क्रंच आएगा। क्रंच का मतलब ये जो चीज़ जो फैल रही है दोबारा से सिकुड़नी शुरू हो जाएगी और एक दिन जाके ये वापस से एक छोटे आकार में कन्वर्ट हो जाएगी, ऐसा माना जाता है। क्योंकि ये बहुत लंबे समय की बातें हैं तो हम इस पे इतना चर्चा या ये बैठ के देख नहीं सकते कि कब ऐसा होने वाला है। ऐसा बहुत बड़े टाइम की बात है, तो इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सोचो कि कल परसों ऐसे शुरू हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। अब हम शुरू कर रहे हैं, देखते हैं कि ब्रह्मांड क्या है। बेसिकली ये जैसे एक star है, एक तारा है, इस तारे के साथ अगर बात करें तो तारों की अगर टेन इज टू पावर इलेवन, मतलब लगभग 100 अरब तारे जहाँ होते हैं वो एक गैलेक्सी होती है। हमारी जो गैलेक्सी है उसको milky way या मंदाकिनी या दुग्ध मेखला के नाम से जाना जाता है। जो ये गैलेक्सी है, इस गैलेक्सी के अंदर लगभग 100 अरब तारे होते हैं। सूर्य उनमें से एक तारा है। ऐसे इस गैलेक्सी में 100 अरब तारे हैं।
ऐसे ही दुनिया में लगभग 100 अरब गैलेक्सी हैं जो मिलके एक बॉल का आकार ऐसे एक Universe बनाती है। तो हमने थोड़ा सा वीडियो में इस चीज़ को थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा कि गैलेक्सी कैसी होती है, देखने में कैसी होती है, कितना बड़ा आकार उसका होता है। तो Galaxies के बारे में थोड़ा सा और समझेंगे, थोड़ा सा और Galaxies को देखेंगे कि कौन सी कौन सी गैलेक्सी हैं। अब ये जो गैलेक्सी हमारे सामने हैं इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट गैलेक्सी हैं। जैसे सबसे पहले हमारी इंपॉर्टेंट गैलेक्सी, उसका नाम है milky way, दुग्ध मेखला या मंदाकिनी के नाम से जानी जाती है। स्पाइरल शेप में है। जितने भी तारे होते हैं वो सब इसके चक्कर लगाते हैं, सूर्य भी इसका चक्कर लगाता है। लगभग 22 से 25 करोड़ साल लेता है इसका एक चक्कर पूरा करने में, और लगभग 250 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से भाग रहा है, तब जाके इतना समय लेता है। तो आप सोच सकते हैं अंदाज़ा कितनी बड़ी होगी। अगर इसकी लेंथ की बात करें तो ये लगभग 1 लाख प्रकाश वर्ष में फैली हुई है। मतलब सूर्य का प्रकाश एक सेकंड में 3 लाख किलोमीटर चला जाता है सूर्य का प्रकाश। अगर वो प्रकाश 1 लाख साल तक चलता रहे तब जाके एक milky way को क्रॉस करेगा। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, शायद अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि कितना लंबा सफ़र होगा ये। तो ये एक गैलेक्सी है जिसमें हम रहते हैं। ऐसे ही एक गैलेक्सी है, गैलेक्सी का नाम है आई सी इलेवन जीरो वन। आकार से आप देख रहे होंगे कितनी बड़ी है। तो ये आई सी इलेवन जीरो वन नाम की जो गैलेक्सी है ये लगभग 6 लाख प्रकाश वर्ष लंबी है। दुनिया की सबसे बड़ी गैलेक्सी है, अब तक जो पता चली है उनमें सबसे बड़ी गैलेक्सी का नाम है आई सी इलेवन जीरो वन। तो कुछ Galaxies के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन सी गैलेक्सी इंपॉर्टेंट है और कौन सी गैलेक्सी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो कुछ के नाम आपको आएंगे, बार बार पूछेगा। अब जैसे ही उसके बाद एक गैलेक्सी है, हमारी गैलेक्सी का नाम है जैसे milky way. हमारी एक पड़ोस की गैलेक्सी है जिसका नाम है एंड्रोमेडा। एंड्रोमेडा नाम की गैलेक्सी है। एंड्रोमेडा हमारी सबसे नज़दीकी गैलेक्सी, जैसा वीडियो में हमने देखा था तो वीडियो में भी दिखाया था, साथ में ये भी देखें तो एंड्रोमेडा नाम की गैलेक्सी दुनिया की, मतलब milky way की सबसे नज़दीकी गैलेक्सी का नाम है एंड्रोमेडा। ठीक है, आप ये समझ गए होंगे। आकार का आप अंदाज़ा कैसे लगाएं, ये है milky way, जैसे ये है एंड्रोमेडा, तो इससे आप अंदाज़ा लगाओ कि कितनी बड़ी गैलेक्सी है आई सी इलेवन जीरो वन। आप अंदाज़ा लगा पाएंगे कि उसका कितना गुणा आकार आई सी इलेवन जीरो वन में पाया गया है। जैसे एक गैलेक्सी है, गैलेक्सी का नाम है बेबी बूम। हर गैलेक्सी के अंदर लगभग 4 से 10 नए तारे पैदा होते हैं हर साल। ऐसे ही एक गैलेक्सी, गैलेक्सी का नाम है बेबी बूम। बेबी बूम का मतलब बहुत ज़्यादा बच्चे।
जब धमाका हो जाए बच्चों का, मतलब एक साथ लाखों बच्चे पैदा हो जाए, इस टाइप की बात को बूम कहते हैं, बेबी बूम। तो बेबी बूम का मतलब सिंपल सा है कि जो ये गैलेक्सी है इसमें एक साल में चार हज़ार से ज़्यादा तारे पैदा हो जाते हैं। तो ये दुनिया में सबसे ज़्यादा तारे पैदा करने की मशीन कह देते हैं, बेबी बूम गैलेक्सी। ऐसे ही एक गैलेक्सी है, गैलेक्सी का नाम है M eighty seven Messier eighty seven. इस गैलेक्सी में हमने सबसे पहले, अब तक हमें पता था, बहुत सारे साइंटिस्ट ने, बहुत सारे एस्ट्रोनॉमर ने, बहुत सारे फिजिशियन ने बताया कि बेसिकली दुनिया में बहुत सारे ब्लैक होल हैं, लेकिन अब तक हमने उस ब्लैक होल को देखा नहीं था। पहली बार हमने जो ब्लैक होल देखा वो इस गैलेक्सी में देखा था, इसका नाम है मैसियर 87। तो आपको कुछ Galaxies के बारे में पता होना चाहिए। आई थिंक आज के लिए इस लेक्चर में बहुत है। इसका जो अगला हिस्सा बचा हुआ है, जैसे अगर आप देखेंगे तो तारा क्या है, तारे का जीवन क्या है, तारा कैसे पैदा होता है, कैसे मरता है, उसके अंदर क्या चीज़ें चलती हैं, इनके बारे में, सोलर सिस्टम क्या है, इसके बारे में हम समझेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। इससे पहले लेक्चर ख़त्म करने से पहले एक जोक सुनाना चाहूँगा। एक बार एक दो टीचर होते हैं, एक होता है हिस्ट्री का टीचर, इतिहास का, और एक होता है मैथमेटिक्स का, मैथ का। दोनों के अंदर झगड़ा हो जाता है, दोनों एक दूसरे को बुरी तरीके से ताड़ रहे होते हैं। फिर हिस्ट्री वाला कहता है कि ज़्यादा मत बोल, मैं तेरे ऊपर मुगलों की चढ़ाई करवा दूंगा। मैथ वाले गुस्सा आता है, बोला ज़्यादा नहीं, ब्रैकेट में रख कर दो भाग दे दूंगा। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियोस की लिंक समय पर अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.